Hello hello friends, good afternoon. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। अब दोपहर का टाइम हो रहा है और मैं खा ले रही हूँ आइसक्रीम। जूस का आइसक्रीम बनाए तो वही खा लिया है। सारे फल वगैरह धुल कर रख दिए, किचन के भी सारे काम हो चुके हैं, जैसे बर्तन वगैरह सारे क्लीन कर दिए हैं। अब जा रही हूँ मैं कपड़े धुलने, बहुत लेट हो गया है, धूप भी बहुत ज़्यादा पड़ गई है और गर्मी भी हो रही है। कपड़े धुल कर आ जाऊँगी, फिर मैं जूस बनाऊँगी चीकू का, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये अमरूद है, अमरूद खा लिए, अभी इतने बचे हुए हैं ऐसे ही रख दिए हैं। चीकू का जूस बनाऊंगी आने के बाद। और दिनेश के क्या काम चल रहे हैं देखिए, यहाँ पर चुंबक रखा है और हाथ में सुई और धागा ले लिया है और धागे को लेकर खींच रहा है और सुई खुद ब खुद चुंबक को जाके चिपक रही है। देखिए साइड में रख दी सुई, फिर भी चुंबक उसे खींच ले रहा है। तो दिनेश को ऐसे काम करने बहुत अच्छे लगते हैं। तो साइड में सुई इस तरह से घुमा रहा है ऊपर की साइड, फिर वो चुंबक खुद ब खुद उसे खींच ले रहा है। फिर कपड़े वपड़े धुल कर मैं आ चुकी हूँ और ये मूंगफली वगैरह ले आए थे तो ये सारी मैं डब्बे में भर कर रख देती हूँ, नहीं तो चींटियाँ हो रही बहुत ज़्यादा। जैसे मूंगफली ऑयल की चीज़ें हो, तीखी हो, मीठी हो, कोई भी चीज़ें हो, उसमें चींटियाँ होनी होनी है। बहुत ज़्यादा चींटियाँ हो रही हैं इन दिनों। फिर बाद में मैंने डब्बों के साइड में ना लक्ष्मण रेखा ही खींच देती हूँ। जब तक लक्ष्मण रेखा का पावर रहता है तब तक चींटियाँ नहीं आती है, जब उसका पावर ख़त्म हो जाता है तो फिर से चींटियाँ आनी शुरू हो जाती है। ऐसा कर करके दीवार में सारे मैंने पेंट की जैसा लक्ष्मण रेखा ही खींच दी हर तरफ। उसका पावर रहता है 3 से 4 घंटे, फिर उसके बाद में उसका पावर चला जाता है, फिर चींटी आ जाती है, फिर मैं लक्ष्मण रेखा खींचती हूँ। तो इसी वजह से बहुत ज़्यादा ऐसे जैसे बच्चे खींचते रहते हैं दीवार पर, उसी तरह से मैंने लक्ष्मण रेखा हर दीवार पर खींच दी है। इन चींटियों ने बहुत परेशान किया है। जैसे खाली बर्तनों में भी चींटियाँ हो जाती है, कपड़ों में भी हो जाती है, और तीखी मीठी ऑयली कौन सी भी चीज़ें हो उसमें चींटियाँ हो ही रही है। और ये देखिए बर्तनों का ढेर लगा है और बर्तन नीचे भी रखे हुए हैं, तो वो भी सारे मैं धुल कर ले ली थी पहले, तो बहुत जल्दी से सूख जा रहे हैं बर्तन। और सुबह से बर्तन रखे हुए हैं क्योंकि आज बर्तन क्लीन करने के लिए टाइम ही नहीं मिल पाया मुझे। कपड़े बर्तन ये सारे काम ऐसे रखे। मैं गई थी छत पर क्योंकि मुझे दाल फटकनी थी, दाल बनाकर रख दी थी मगर उसे फटका नहीं था मैंने। फिर आज मैं सारी दाल हवा में छोड़ दी, जैसे तूर दी हवा में, तो सारे उसके छिलके जो है अलग हो गई। सुबह के टाइम बहुत अच्छी हवा चल रही थी तो अच्छे से दाल साफ़ हो गई है, उसके छिलके सारे अलग हो गए और दाल एकदम क्लीन एंड क्लीन हो चुकी है। तो सारी दाल मैंने धूप में फैलाकर आ चुकी हूँ। अब मैं तसल्ली से सारे काम कर लूँगी। अगर मैं दाल फटकती तो बहुत टाइम लग जाता, जैसे 4 से 5 घंटे मुझे लग जाते दाल सारी फटकने में।
और हाथ भी बहुत दर्द करते। तो ये अच्छा हुआ ये सारे काम रख के मैं छत पर गई थी, सारी दाल तूर दी, साफ़ हो गई दाल। और धूप से पहले मैं नीचे आ गई, नहीं तो इस टाइम बहुत ज़्यादा धूप हो रही है। 12-1 बजे बहुत कड़क धूप हो जाती है और गर्मी बहुत होने लगती है। इसी वजह से मैंने धूप से पहले ही सारी दाल साफ़ कर दी और उसे धूप में फैलाकर आ चुके हम। अब ये काम सारे मैं तसल्ली से करूँगी। तो सारे बर्तन पहले एक बार मैंने धो लिए, फिर जो लिक्विड ले आए थे तो लिक्विड थोड़ा सा एक चम्मच से ही सारे बर्तन मैंने क्लीन कर दिए। बहुत अच्छा लिक्विड है, बर्तन बहुत जल्दी से फटाफट से क्लीन हो जाते हैं। डिटर्जेंट या साबुन से मैं बर्तन क्लीन करती थी पहले, मगर मेरे हाथ बहुत ख़राब हो रहे थे, उसमें बहुत ज़्यादा केमिकल रहता है, तो इसी वजह से ही लिक्विड ले आए थे। तो ये देखिए एक चम्मच लिक्विड में सारे बर्तन मेरे क्लीन हो चुके हैं। सारे बर्तन भी क्लीन हो चुके हैं, पूरे घर में झाड़ू भी लग चुके हैं। फिर फ्रेश होकर मैंने संध्या भी कर ली है। अब बना लेते हैं रात का खाना। तो यहाँ पर चावल भिगो कर रख दिए हैं और चावल में ना एक दो बार कंकर आए थे, तो इसीलिए मैंने चावल इस तरह से, ये ऊपर के साइड के चावल आ रहे हैं, जैसे पानी में मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल दे रही हूँ और ऊपर के साइड के जो चावल है इस पतीले में ले रही हूँ और जो भी कंकर वंकर होंगे वो नीचे के साइड बैठ जाएंगे। तो इस तरह से एक भी कंकर हमारे चावल में नहीं आएगा। और खाने में एक भी कंकर आ गया ना तो सारे खाने का मज़ा किरकिरा हो जाता है। तो इसीलिए हमें जब भी खाना बनाना है अच्छे से दाल हो या चावल हो अच्छे से साफ मैं खाना बना लेती हूँ। एक दो बार इन्हें आया था, हमें नहीं आता है कंकर, मगर दिनेश के पापा को ज़रूर आता है। मैं कितना भी देख के साफ़ करके बना लेती हूँ, मगर उन्हें कंकर ज़रूर आता है खाते समय। तो अच्छे से चावल मैंने साफ़ कर दिए हैं और इस तरह से करने से ना एक भी कंकर नहीं आता है। सारे जो कंकर है वो नीचे की साइड बैठ जाते हैं और ऊपर ऊपर चावल आ जाते हैं। तो चावल अच्छे साफ़ करके मैंने इसमें नमक वगैरह डाल के इसे पकने के लिए रख देती हूँ। और सब्जी में आज मेथी की सब्जी बनाऊँगी और सहज की फलियाँ भी ले आए तो वो भी बना लूँगी। तो यहाँ पर पापा जी के लिए गर्म पानी रख दिया, इधर इस साइड चावल रख दिए हैं और यहाँ पर हरी मिर्च भूनने के लिए उसके डंठल वगैरह निकाल कर रख दिए, कढ़ाई में ले लिया है इसे, तो इसे भूनने के लिए रख देती हूँ। और पापा जी dipak dinesh सभी टीवी देख रहे, तब तक मैं खाना बना लेती हूँ। तो एक गर्म पानी बनाकर यहाँ ला कर रख दिया है, फ़ैन ऑन कर दिया है, तो ये पानी ठंडा होता रहेगा। तो यहाँ पर हरी मिर्च भूनने के लिए रख दिए है, चावल भी पक रहे। और ये मेथी की सब्जी मैं पहले तो ऐसे खड़े होके ही तोड़ रही थी, मगर इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और पैरों में बहुत दर्द कर रहा है। जैसे छत से नीचे, नीचे से छत पर बहुत मेरे फेरे लगते रहते, तो थोड़ा सा पैरों में दर्द होने लगता है, इसीलिए थोड़ा सा तसल्ली से नीचे बैठ के मैं सब्जी तोड़ रही हूँ। और dipak भी आ चुका है मदद करने के लिए। तो हरी मिर्च भून कर दे दिए, तो dipak ने इसे पीस कर दे दिया है। और मैंने सारी सब्जी की सारी तैयारी कर ली, जैसे टमाटर काट लिए, लहसुन छील कर कूट लिया है, हरा धनिया मेथी ये सब बारीक काट ली है। तो ये सब्जी मैं बना लूँगी। और यहाँ पर dipak चीकू खा ले रहा है। मैं सोच रही थी इसका जूस बना लूँ, मगर अब मैं खाना ही बना ले रही हूँ, तो ऐसे ही खा ले रहे। तो पापा जी, दिनेश, dipak सभी बैठे बाहर, तो ये चीकू लेके जा रहा है, तो सभी खा लेंगे।
अब मैं बना लेती हूँ सब्जी। तो पहले कढ़ाई में हम 2 चम्मच ऑयल ले लेते हैं। और ये सब्जी ना बहुत टेस्टी लगती है और चावल के साथ भी खाने आ सकती है और रोटी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है। तो ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। अब हम इसमें राई डालेंगे, जीरा डालेंगे। जीरा राई को अच्छे से चटकने देते हैं और गैस थोड़ी सी धीमी कर देते हैं। अब गर्मियों के दिन है ना, बहुत जल्दी से खाना बन जाता है, बाद बाद में वो जलने लगता है। वही ठंड के मौसम में ऐसा नहीं होता है। ठंड के मौसम में थोड़ा सा गर्म होने में ही ज़्यादा टाइम लग जाता है, मगर इन दोनों जैसे गैस पर रख देती हूँ जल्दी से ही गर्म हो जाता है और बाद में जलने लगता है। थोड़ा सा भी ध्यान इधर उधर हो गया हमारा तो। फिर जैसे जीरा राई चटक गई, फिर बाद में लहसुन डाला है। लहसुन का कलर थोड़ा सा चेंज होने के बाद डाला है कटा हरा धनिया और मेथी साथ ही साथ डाल के अच्छे से मिला लेंगे और इसे ऐसे थोड़ी देर हम ढककर रख देंगे। अब डालेंगे 1 से 1.5 चम्मच ये पिसी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है मेथी की सब्जी में। अब डालेंगे हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे ऐसे ही थोड़ी देर ढककर रख देते हैं, जो भी तड़के का स्वाद है वो अच्छे से इसमें आ जाए। फिर बाद में हम ये टमाटर डालेंगे। तो थोड़ी देर ढककर रख दिया है, अब थोड़ी देर अभी मिला लेंगे। अब डालेंगे टमाटर, डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढककर रख देते हैं टमाटर सिकुड़ने तक। जैसे टमाटर हमारे अच्छे से पक जाए, गल जाए, तब तक हम ढककर रख देंगे। और ये हरी मिर्च वगैरह पीसी हुई मैं एक कटोरी में निकाल कर इसे फ्रिज में रख देती हूँ। और सहज की सब्जी बनानी मुझे, इसके लिए भी सहज काट ली है, टमाटर, लहसुन, हरा धनिया सब ले लिया है। और तब तक ये देखिए टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं, तो इसे भी थोड़ी देर मिला लेंगे। अब डालेंगे हम इसमें ये पकी अरहर की दाल, ये डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी थोड़ी देर ढककर रख देंगे धीमे गैस पे। तो ये सब्जी बन चुकी है। तो इधर वाली गैस मैंने बंद कर दी है और इस साइड मैं अभी सहज की सब्जी बना लेती हूँ। आप तो ये देखिए ये सब्जी बनकर तैयार है। तो ये कढ़ी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। इसमें ऑयल ले लेंगे। ऑयल गर्म होते ही इसमें राई डाली है, फिर डालेंगे जीरा। अब डालेंगे लहसुन, अच्छे से मिला लेंगे। लहसुन का थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। अब डालेंगे कटा हरा धनिया।
अब डालेंगे ये कटी सहज और इसे अच्छे से मिला लेंगे। जैसे तड़के का फ्लेवर इसमें आना चाहिए, इस तरह से हमें थोड़ी देर इसे इस तरह से मिलाते रहना है। अब मैं इसमें डाले सूखे मसाले जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। और मैं पहले कभी-कभी सुहाना मसाला डाला करती थी, मगर ये मना करने लगे, बिल्कुल मसाले नहीं खाते घर में, तो मसाले डालना मैंने छोड़ ही दिया है। बस लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक यही डाल देती हूँ। ऐसी भी सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है बिना मसालों के भी, और मसाला हमें खाना भी नहीं चाहिए, सेहत के लिए अच्छे नहीं रहते मसाले। और कभी-कभी मैं डाला करती थी टेस्ट के लिए, मगर ये भी नहीं डाल रही हूँ। तो जैसे लहसुन का कलर चेंज हुआ, फिर बाद में मैंने फलियाँ डाली, फिर बाद में लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ये सब डाल के थोड़ी देर मिला के फिर बाद में डाले टमाटर। टमाटर डाल के मिलाकर अच्छे से इसे ढक कर रख दिया धीमी गैस पे। पानी वगैरह कुछ डालेंगे नहीं, जो टमाटर का पानी छूटता है उसी में ये फलियाँ पक जाती है। तो ये सब्जी मैं ऐसे ही बना लेती हूँ, बहुत टेस्टी लगती है। अब मैं यहाँ पर बना ले रही हूँ रोटी। और ये तवे का कलर क्यों ऐसा होगा, इसमें मैंने हरी मिर्च भूनी थी सुबह के टाइम, तो इसीलिए थोड़ा सा <laughs> तवे का कलर चेंज हो गया है। यहाँ पर ज्वार का आटा छान लिया है। अब हम इसे अच्छे से इस तरह से गूँथ लेंगे। जैसे ज्वार का आटा अच्छे से लग गया तो हमारी रोटी भी एकदम फूली फूली सी बन जाती है। तो ज्वार का आटा थोड़ा थोड़ा करके ही मैं लगा लेती हूँ, एक साथ ज़्यादा आटा मैं नहीं लगाती हूँ। जैसे गेहूँ का हमें एक साथ ही लगाना होता है, मगर ज्वार का आटा जैसे एक एक दो दो रोटी के लिए मैं लगाकर फिर उसकी रोटी बना लेती हूँ। तो पतली सी रोटी मैंने इस तरह से थाप ली है। तवे पर डाल के हम इसे पानी लगा लेते हैं। तो रोटी बनाना एकदम आसान है, बस हमें आटा अच्छे से लगाना है, फिर हमारी रोटी एकदम फूली फूली सी बन जाती है। तो तवे पर रोटी पर अच्छे से पानी लगा दिया है। अब हम इसे तुरंत ही पलट देंगे। और इधर मैं साथ ही साथ सब्जी को भी देख रही हूँ। तो ये देखिए, ये फलियाँ आधी पक चुकी है, अभी आधी पकनी बाकी है। तो इसमें मैंने पानी तो डाला नहीं था, फिर भी जो टमाटर का पानी छूटा है, जैसे नमक वगैरह डालने के बाद थोड़ा सा पानी निकल आता है, तो उसी में ये फलियाँ अच्छे से पक जाती है। तो धीमी गैस पे तसल्ली से पकती रहेंगी, तब तक मैं रोटी बना लेती हूँ। तो ये देखिए, एकदम फूली फूली सी हमारी रोटी बन जाती है। तो इसी तरह से सारी रोटी बना लेती हूँ। dipak dinesh पापा जी को पहले खाना परोस देती हूँ, ये आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है इन्हें। तो यहाँ पर dipak dinesh पापा जी के लिए पहले खाना परोस देती हूँ। सारा खाना बन चुका है, गर्मा गर्म चावल, मेथी की सब्जी, सहज की सब्जी और रोटियाँ, और साथ में छाछ भी है। dipak छाछ पी लेता है, उसे पसंद है, उनके पापा को भी छाछ बहुत पसंद है। बिना छाछ के उनका खाना अधूरा है। dinesh को उतना पसंद नहीं है छाछ वगैरह, बस उसे दाल चावल दे दो, बस उसका खाना हो जाता है।
तो इन तीनों के लिए यहाँ पर थाली तैयार है। और dipak वेट भी कर रहा था कब से, मम्मी नींद आ रही है, इसे 9 बजे नींद आ जाती है। तो अब खाना खा के सो जाएंगे। और इन्हें आते आते बहुत लेट हो जाता है, जैसे 9-10 बज ही जाते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ और मिलते हैं अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, good night.